बुट मॉर्णिंग दूदेंट्स, वेलकम तू दे टियेशन स्कूल, आज हम पढ़ने जा रहे हैं आपकी हिंदी विश्या की पार्थे पुस्तर पसर्थ भाग तीन का पार्थ एक जो की है ध्वनी ये कवीता है और जिसके कभी है सूरेकांत रिपार्थी जी निराला, कभी कभी सूरेकांत रिपार्थी जी निराला का जन्म 21 फर्वरी 1896 में बंगाल के मेगनीपुर में हुआ और इनकी मृत्यू 15 अक्टूबर 1961 में हुई इनकी प्रमुक रचनाये हैं परिमल, अनामिका, अपरा, नए पक्ते, तुलसी दास, चोटी की पकड, पतन वपल्लव, आदि इनकी रचनाये निराला रचनावरी नाम से आठ खंडों में प्रकाशित हैं इनकी रचनाव में दार्शनिक्ता, विद्रोह, ट्रांती, प्रेम कीता रलता, प्रकरती का विराठ चित्रादी देखने को मिलते हैं कवी छायावादी युक के प्रमुक कवी हैं, इसलिए इनकी कविताओं में प्रकरती के अभ्याओं जैसे की पेड, वसंत, पुष्प, राक्री, सबेरा इस तरह के शब्दू का प्रेयोग मिलता है जिनका छिपाहूँ अर्थ होता है, कुछ इनका रहसे पुण अर्थ होता है, कुछ अलग अर्थ होता है इनका ध्वानी पाट इस शूरीखांत रिपाटि ती निराला दवारा लिखा गया है जिसमें कभी ने मानव को अपने जीवन में कभी निराश नहीं होने के प्रेणा दिय हैं वे मानव जाती को कठी नाईयों में भी आगे बढ़ते रहने के प्रेणा देते हैं वे इस कविता दभारा मालों में जोश का संचार करने का प्रयास कर रहे हैं और यहां कभी बसंत के मात्यम से युवा पीडी को जागरत करने की लाज़ा रखते हैं तो शुरू करते हैं, कविता पाथ अभी नहोगा मेरा अंत अभी अभी ही तो आया है मेरे वन में म्रदुल वसंद अभी न होगा मेरा अंत हरे हरे ये पात डालियां कलियां कोमल गात मैं ही अपना स्वपन म्रदुल कर फेरूं का निदृत कलियों पर जगा एक प्रत्युष्मनोहर पुश्प पुश्प से तंद्रालस लालसा खीच लूंगा मैं अपने लव जीवन का अम्रत सहर्ष सीच दूंगा मैं द्वार दिखा दूंगा फिर उनको है मेरे वे जहां अनंत अभी न होगा मेरा अन्त तविता का भावार समझने से पहले जो कठीन शब्दा आए हैं उनका आर्थ समझते हैं ब्रदूर का आर्थ होता है कोमल वसंत जो की एक रिट्टू है पात का मतलब होता है पत्ता और गात का मतलब है शरीर निद्रित यानि की सोय हुआ प्रत्युष यानि प्रातकाल या सवीरा तंद्रालस कहते हैं नीन से अलसाय हुआ या आलस से भरे हुआ लालसा यानि की इच्छा या अभिलाशा और कर मतलब हाल अभी न होगा मेरा अंत, अभी अभी ही तो आया है, मेरे वन में म्रदूल वसंद, अभी न होगा मेरा अंत कविता के मार्धन से कहते हैं कि मेरे जीवन में अभी अभी वसंद आया है और वसंत रितु के आने से क्या होता है चालो पर रंग बिरंगी फूल खिलते हैं पेडों पर नए पत्ते आते हैं क्योंकि बसंत रितु से पहले शीत रितु पत्षड रितु होती है तो उस समय जो भी पुराने पत्ते होते हैं वो जड़ जाते हैं और वसंद के आने पर पेडों पर नए पत्ते ऊगने लागते हैं इसी तरह कभी कहते है कि Mayra भी अंत नहीं होगा क्यों कि यह तो समय मेरी जीवन में वसंद के अधमन का है और इसमें शुरुवात हुई है यह तो इसका अंत अभी नहीं होगा यहां पर कभी च्छायावदी युकी कभी है तो वो है इस कविता में अपने जीवन को भी जोड़कर बताते हैं एक दूसरा अर्थ भी है इस कविता में जिसमें कभी के अब उन नोगों के लिए कहते हैं जो उनका जो लेखन का कर्म है या जो रचना कारे जो ने शुरू किय कविता लेखन उसको पसंद नहीं करते थे उनकी आसना करते थे उन नुगों इस और देलिम से शुचिंट की शु cursor वसंतल है कि इसका अन्त अभी नहीं होगा मैंने तो अभी शुरुआ पी और मेरा लक्षै को यूवाब लक्षतर पहुंचने से पहले में अपना लेखन कार्य बॉसंत-hrit device का अध्मन हुआ है तो अभी से मेरा& अंत नहीं होगा बलकि ये तो एक शुरुआत Dann हरे हरे ये पात दालियां कलियां कोमल गात मैं ही अपना स्वपन म्रदुल कर फेरूंगा निदृत कलियों पर जगा एक प्रत्युश्मनोहर हरे हरे जो पत्ते हैं प astrology यानि की पत्ते डालियां कलियां जो की पेड के कोमल शरीर है घात है रहनी पेड का कोमल शरीर है जो मिलकर बना है पत्तो डालियों और कलियों से उन पर मैं अपना जो स्वप्न म्रदुल कर यानि की जो मेरा स्वप्न है मेरा लक्ष है उसके द्वारा वो उसके द्वारा मैं लोगों को जागरत करूँगा तो ये मेरा लक्ष है और ये लक्ष कैसा है एक तरह से कोमल कर है कोमल हाथ है मेरा जिसके माद्यम से मैं जो सोई हुए कलिया है जो राश युवा पेड़ी है उन्हें जगाओं का इस तरह की मैं कविता रचना करूँगा ताकि लोगों में जोश का संचार हो और फिर से अपन मर्दूल कर फेरूं का निद्रित कलियों पर यहाँ पर निद्रित कलिया उन्होंने कहा है युवा पेड़ी को जो की उस समय जब अंग्रेजों का गुलाब था हमारा देश उस समय पूरी तरह से निराश हो चुकी थी तो उन युवा पेड़ी में फिर से जोश भढने के अपने देश के प्रती जागरत करने के लिए उनेमें देश-भगति जगाने के लिए उन्होंने कविता की रचना कि है और उसी के मान द्यम से वह कहरे हैं जो मेरी कविता रजना है उनका नक्षय है यूवबेडी में जोश बनने का निराश लोगों में फिर से आचा का संचार करने का तो ये एक तरह से इसे हाथ मान लेजिए मेरा कोमल हाथ जिसके द्वारा जो सोय हुई कलिया है निराश लोग है उन पर फेर कर मैं उनके जीवन में एक नया सवेरा लाओंगा प्रत्युष कहते हैं सवेरा बनोहर यानि की मन को भाने वाला सवेरा प्रातकल तो अपनी कवीता रचना से एक बहुत ही सुन्दर सवेरा लाओंगा मैं एक सूर्य उधै करूंगा अपनी रचना करम से जिससे की जो कलिया है निरा लाश है मुर्जा चुकी है उन में फिर से जीवन का संचार हो इस तरह कभी कहते हैं कि वसंद के आग्मन से मेरे रचना कर्म से मेरा जो लक्षी है मैं उसका उसतर पहुंचूंगा और मेरा लक्षी क्या है लोगों को जागरत करना आगे पुश्प पुश्प से तंद्राल लालसा खीच लूगा मैं अपने नवस जीवन का अम्रत सहर्ष सीच दूगा मैं तंद्रालस यानि की आलस है लालसा यानि इच्छा तो पुश्प पुश्प में जो आलस की इच्छा है जो आलस भर गया है उनमें जो निराशा भर गई है उसको मैं अपने नवस जीवन या तो अपने नव जीवन का आमरत उनमें सहट सीच दूँगा, अपनी आशा भरी कविताओं रचना करूँगा, जिससे लोगों में जो निराशा है वो दूर हो सके द्वार दिखा दूँगा, फिर उनको है मेरे वे जहां अनन्त कभी न होगा, अभी न होगा मेरा अन्त अनन्त में खुलने वाले जो द्वार है, यानि कि जो सफलता का द्वार है, जहां पर एक बार पढ़ने पर उसका कोई अन्त नहीं है, वो द्वार मैं जो निराश लोग हैं, उनको दिखा दूँगा, ताकि वो अपने जीवन में सफलता प्राप्त कर सके और सफलता की नहीं होगा